क्या दोस्तों आपको hair fall यानी कि बाल झड़ने की परेशानी इतनी ज़्यादा हो रही है कि ऐसा लगता है धीमे धीमे करके सारे बाल चले जाएंगे, स्कैल्प नज़र आने लगी है, यानी कि हेयर थिनिंग हो गई है, तो आपको उसके लिए क्या करना चाहिए? आज मैं आपके लिए एक छोटी सी ऐसी होम रेमेडी लाई हूँ जो कि नेचुरल है हंड्रेड परसेंट और हंड्रेड परसेंट है इफेक्टिव। अगर आप उसको सही से बना के यूज़ करते हो और जैसे मैं बताऊंगी उस तरह यूज़ करते हो तो आपका जो बालों का झड़ना है वो कम होने लगेगा और कुछ दिन में कंट्रोल में आ जाएगा। तो उस होम रेमेडी को आप कैसे बनाओगे, आइए जल्दी से देख लेते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या आपको भी hair fall की प्रॉब्लम हो रही है। दोस्तों होम रेमेडी बनाने के लिए आपको एक मीडियम साइज़ की प्याज चाहिए, उसको छील के काट लीजिए और उसको पीस लीजिए। पीसने के बाद उसको एक छलनी की हेल्प से आप छान लोगे। दोस्तों प्याज बहुत अच्छी होती है बालों का झड़ना रोकने में, क्योंकि इसमें सल्फर पाया जाता है, ऐसे एंजाइम्स एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो कंट्रोल करते हैं बालों का झड़ना रोकने में। तो इसको बेझिझक होके यूज़ करिए अगर आप चाहते हैं आपके बाल बचे रहें। तो अब मैंने ये रस इसका निकाल लिया है और अब एक कटोरी अलग से लूंगी, उसमें मैं छः से सात चम्मच यहाँ अनियन जूस डाल रही हूँ, नाप के डालिएगा। और इसके बाद मैं इसमें डालूंगी दही। दही आप अपने लेंथ के हिसाब से ले सकते हो बालों के। यहाँ पे मैंने तीन चम्मच दही ली है और इसके बाद मैं इसमें मुल्तानी मिट्टी पाउडर ऐड करूंगी, जिससे कि जो हम डीआईवाई बना रहे हैं वो अच्छे से हमारे बालों में थोड़ी देर रुक सके। तो दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी पाउडर डालूंगी और इसके बाद डालूंगी कैस्टर ऑयल यानी अरंडी का तेल। यही ऑयल आपको डालना है, कोई और ऑयल नहीं डालना है, क्योंकि ये बेस्ट है hair fall रोकने के लिए। क्योंकि जब भी मेरे बालों का झड़ना स्टार्ट होता है मैं ये रेमेडी यूज़ करती हूँ, मेरे बाल बिल्कुल झड़ना बंद हो जाते हैं। तो इस तरह से आपकी ये डीआईवाई हो जाएगी तैयार। इस डीआईवाई को आपको अपने बालों की जड़ों से लगाना है लेंथ तक और फिर इसको कम से कम आधे घंटे रखना है। और इस डीआईवाई को आप हफ्ते में दो बार लगाओगे अच्छे फायदे के लिए। तीस से चालीस मिनट रखने के बाद फिर आप अपने बालों को धोओगे पहले पानी से, उसके बाद आप कोई भी sulphate free chemical free shampoo use करोगे, क्योंकि कई बार आप गलत शैम्पू यूज़ करते हो उससे भी hair fall बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसको जब आप इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दोगे तो आप एक महीने में ही देखोगे इसका रिजल्ट, आपके बालों का झड़ना बहुत ही कम हो चुका होगा, कंट्रोल हो जाएगा और हेयर थिनिंग भी ठीक हो जाएगी, क्योंकि इसमें हमने ऐसे इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं जो कि hair fall को रोकने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं।
तो दोस्तों इसको ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको इससे क्या रिजल्ट मिला। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लग रही हो छोटी सी वीडियो haircare टिप। तो जल्दी से इसको लाइक कर दे, कमेंट करके बताएं कि आपको भी hair fall की प्रॉब्लम हो रही है। जल्दी से कमेंट करें, शेयर कर दें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि मैं रोज़ वीडियो ला रही हूँ, और बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा जिससे कि आपको मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.